और बच्चों क्या हाल चाल? आज थोड़ा ये थोड़ा स्टूडियो कम लाइट वाला है तो हम थोड़े काले काले दिखेंगे। हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं वाला गाना गाना पड़ेगा हमें। <laughs> Good evening, good evening, good evening to all of you. देखो भैया, हाँ मैं बता दूं, थोड़ी स्टूडियो में लाइट कम है थोड़ा सा। हाँ। <laughs> कैसे हो आप लोग? <clears throat> एकदम बढ़िया, मस्त, जबरदस्त। हम्म, चलो बढ़िया ही रहो। तो देखो आज से हमारी कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं, ठीक है, और हम लोग अपने मुख्य सब्जेक्ट उद्यान विज्ञान से ही स्टार्ट करेंगे। उद्यान विज्ञान जो है, आप में से बहुत से बच्चे, अगर आप में से कोई ऐसा बच्चा है जो टीए मतलब टीए कह रहे हैं, बीईओ में मुझसे पढ़ चुका है, ठीक है, तो पहली कक्षा तो लगभग एक जैसी होने वाली है, ठीक है, क्योंकि इंट्रोडक्शन होता है पहली कक्षा में, लेकिन इसमें थोड़ा सेशन थोड़ा डिटेल में कराया जाएगा, ठीक है, और काफ़ी क्लासेस में लगा के रखी हैं। क्लासेस आपके एग्जाम के सिलेबस के हिसाब से होंगी, ठीक है, और एक सही समय तक आपका सिलेबस कंप्लीट कर दिया जाएगा, तो उसके लिए आप निश्चिंत रहो। ओके, टेलीग्राम वगैरह पे कैसे ऐड होना है वो भी मैं आपको बता दूंगा, तो उसके लिए भी निश्चिंत रहना, किसी प्रकार की टेंशन मत लेना कि अभी हम टेलीग्राम पे ऐड नहीं है वगैरह वगैरह, ठीक है। आरपीएससी आपसे बैच स्टार्ट होगा होगा तो बता दिया जाएगा सिमरन जी। चलिए, तो सभी को आवाज आवाज सब सही आ रही है भाई बाबू? हैं अल्लाह, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए। हाँ, ये पेपर भी जल्दीबाजी में करवा देगा, अब जल्दबाजी में नहीं करवाएगा, ऐसा नहीं हो सकता, आप करवा देगा तो क्या कर सकते हैं, लेकिन करवाएगा नहीं, ठीक है अल्लाह। हाँ, आप बीओ से हो <laughs> तो बीओ वाला सिर्फ horticulture का बैच ही लिए हैं <laughs> अच्छी बात है, इसलिए हमने अल्टरनेटिव करवाया भी था। चलिए देखो, <clears throat> बहुत आराम से पढ़ना, मैं आपको दो तीन नियम बता दूं, अगर आपने वो नियम फॉलो कर लिए, ठीक है, तो आपको कोई समस्या नहीं आएगी, ठीक है। हाँ, टीए के लिए सफिशिएंट है, मतलब ज्यादा ही है। हाँ, वो पॉइंट क्या है समझो ध्यान से। वो पॉइंट ये है, देखो मैं आपको बहुत अलग तरीके से पढ़ाऊंगा। पहली क्लास तो एक उद्यान विज्ञान का इंट्रोडक्शन के रूप में होती है, ठीक है। जो मैं आपको नोट्स दूंगा वो अलग होंगे, जो ये पीडीएफ पीपीटी यहाँ पढ़ाऊंगा ये अलग है। आपको ये पीपीटी नोट्स के फॉर्मेट में नहीं मिलेगी, मतलब आज वाली तो मिल जाएगी, आज तो चलो नॉर्मल है, लेकिन कल से या अन्य चीजों से, ठीक है। तो मैं आपको एक कंप्लीट नोट्स भी दिया करूंगा जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, ठीक, जिससे कि आपका ये फायदा हो जाएगा कि आप प्रिंट करवा सकते हो। जैसे मान लो आप इसकी अगर प्रिंट निकलवाओगे तो पैसा भी ज्यादा खर्च होगा और बढ़िया प्रिंट भी निकलेगा, समझ में, समझ में नहीं आएगा। तो आपको जो मैं नोट्स दूंगा, मैं जो horticulture का नोट्स दूंगा वो वर्ड फाइल में दूंगा, जिससे कि आप, अच्छा, एक तरफ पूरी हिंदी होगी, एक तरफ पूरी इंग्लिश होगी, जिससे कि अगर कोई बच्चा मान लीजिए सिर्फ हिंदी वाला है तो मान लो जो पांच छह पेज हिंदी के निकलवा लिए, इंग्लिश के नहीं निकलवाए, और कोई बच्चा अगर इंग्लिश वाला है तो पांच छह पेज इंग्लिश के निकलवा लिए, ठीक है, वो तो आराम से जब प्रिंट करवाओगे तो पता ही लग जाएगा। तो जिससे आपको भी लाभ हो, आपको ऐसा ना लगे कि पता लगा हम हिंदी इंग्लिश दोनों निकलवा के बैठे हैं तो नुकसान हो जाए तुम्हें। तो जो नोट्स मैं दूंगा वो बढ़िया रहेगा। सेकंड पॉइंट, जितना जब तक मैं क्लास में पढ़ाऊं तब तक आपको सिर्फ पढ़ना है। आपकी क्लास लगभग 40 से 45 मिनट की होंगी, ठीक है, आप ध्यान में रखो, आप 40 मिनट तक या हम पैंतीस सैंतीस अड़तीस मिनट तक हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, और फिर हम लोग 5 मिनट आपके डाउट डिस्कस करेंगे। जैसे कि मान लो कि कोई बच्चा कह रहा है कि डिस्कशन आ रही है, किसी आपको कोई और सब्जेक्ट समझ में नहीं आ रहा है, आपको मेरा सब्जेक्ट समझ में नहीं आ रहा है, आपको टेलीग्राम पे ऐड होना है, मतलब ए टू जेड जो भी आपकी समस्याएं हैं, मतलब बीच में भी आप पूछ सकते हैं, लेकिन बीच में आप सब्जेक्ट वाली बात चीज पूछेगा, लेकिन लास्ट में आप टेलीग्राम पे ऐड होना है, ये क्लास कब चलेगी, वो क्लास कब चलेगी, मैं अभी तक ऐड नहीं हुआ टेलीग्राम पे, तो ये सब बातें जो है, ठीक है, हाँ हे, ये सब बातें आपको क्या करनी है, लास्ट में डिस्कस करनी है, ठीक है, जिससे कि फ्लो ना टूटे। तीसरी चीज, मेरा जो नोट्स होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, लेकिन मेरा फोकस होगा कि आपको मैं डायरेक्ट वे टू पढ़ाऊं। पीपीटी को रीड मत करिएगा, क्योंकि अगर आप पीपीटी रीडर बनना चाहते हैं तो उससे ये हो जाएगा कि आप फिर किताबें पढ़ लेते हैं, ठीक है, आप फिर आ, आ, किताबों को ही पढ़ लेते हैं, फिर आपको बैच लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती। बैच अगर लिया है तो उसका यूटिलाइजेशन तब है जब मैं पढ़ाऊं और आपको याद हो जाए, ठीक है, और आपको सब कुछ समझ में आ जाए। तो बहुत धैर्यपूर्वक बैठना, ठीक है, हिंदी अंग्रेजी किसी की तुमको दिक्कत नहीं आएगी, और हमारा वादा है जितना हम पढ़ाएंगे एग्जाम में उतना ही आएगा, टेंशन ना लो तुम, ठीक है। जो हमने पढ़ा दिया, जो हमने नोट्स दे दिए, जो हमने क्विज करा दी, वो तुमने अगर फॉलो कर ली तो आराम से एग्जाम में सिलेक्शन हो जाएगा। समझ गए मेरी बात? चलो स्टार्ट करें बाबू। हाँ हाँ, नोट्स खुद से भी बना लो और हम भी नोट्स देंगे, मतलब ऐसा नहीं कि हम नोट्स नहीं देंगे, हम भी नोट्स देंगे तुम्हें, ठीक है। और एक और चीज है, जिन बच्चों के पहली बार horticulture पढ़ रहे हैं वो उनको बहुत अच्छा लग जाएगा, परेशान ना हो, ठीक है। चलो, तो ये बेसिक डिस्क्लेमर हो गया, पहली क्लास से डिस्क्लेमर देना बड़ा जरूरी है। चलिए बाबू स्टार्ट करते हैं। तो एक बार फटाक से वाई टाइप कर दो, ठीक है, हाँ फटाक से वाई टाइप कर दो भाई, 105 बच्चे आ चुके हैं, सब लोग फटाक से वाई टाइप कर दो बेहतरीन तरीके से, ताकि हम स्टार्ट करें भाई कहानी। हाँ चलिए, बहुत ही बेहतरीन। चलो अब देखो भाई horticulture क्या होता है। अब देखो ऐसे बैठना जैसे तुम्हें कुछ नहीं आता, जिनको बहुत horticulture आती भी ना वो भी चुप बैठना, अरे सर आगे बढ़ो, ऐसे मत बोलना, ऐसे बढ़, ठीक है। चलो horticulture क्या होता है, देखो horticulture जो है ये दो वर्ड होते हैं, पहला वर्ड होता है हॉर्टस और दूसरा होता है कल्चरा। यानी कि हॉर्टस और कल्चरा दो लैटिन लैंग्वेज के वर्ड होते हैं, उन लैटिन लैंग्वेज के वर्ड से डिराइव्ड हुआ है, ठीक है, या उसकी उत्पत्ति हुई है horticulture की। हॉर्टस में हम कह सकते हैं हार्ट। सर हार्ट क्या मतलब, जब किसी सजीव को या निर्जीव को किसी चीज को देखते हो ना और दिल आपका गार्डन गार्डन हो जाता है, और गाना सुने हो, दिल गार्डन गार्डन हो गया, भंवरा इधर उधर खो गया। तो भाई साहब जब किसी चीज को देखो तो आपका दिल एकदम क्या होता है, गार्डन गार्डन हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही हॉर्टस मतलब हार्ट और कल्चर मतलब क्या हो गया, कल्टीवेशन करना, यानी हॉर्टस मतलब क्या, गार्डन। तो गार्डन की जितनी भी क्रॉप होती है, गार्डन की जो गार्डन क्रॉप्स होती हैं, चाहे वो फल हो, फूल हो, सब्जियां हो, ठीक है, हाँ, और आपके अन्य चीजें हो, तो उन सबका जो कल्टीवेशन है, उन सबकी जो बारे में जो पढ़ाई है, वो पढ़ाई हमारी उद्यान विज्ञान कहलाती है। यानी उद्यान के बारे में पढ़ना ही क्या है, उद्यान विज्ञान है। बहुत सिंपल भाषा में हमने आपको बताया, लेकिन भाषा थोड़ी दूरी और बढ़ती चली जाएगी। जैसे अगर मैं आपको बताऊंगा, देखो हिंदी में लिखा है अंग्रेजी में भी लिखा है, डोंट वरी। अगर मैं आपको बताऊंगा तो अच्छा काम तब होता है, अच्छा काम तब होता है जब भैया जी हम लोग काम को डिवाइड कर देते हैं। जैसे देवरानी जेठानी होती है तो देवरानी जेठानी क्या करती है, काम को डिवाइड कर देती है कि सुबह के बर्तन तुम मांजना, रात के बर्तन हम मांज देंगे, रसोईया तुम साफ करो, दूध हम गर्म कर देंगे। ऐसे हम लोग हॉस्टल में रहते थे तब भी काम डिवाइड करते थे, ठीक है। तो काम डिवाइड क्यों करते, ताकि अच्छे से काम परिपूर्ण हो सके। ऐसे ही horticulture की कुछ ब्रांचेस डिवाइड की जाती हैं। वो ब्रांचेस कौन कौन सी होती हैं, जैसे अगर आपको फल के बारे में पढ़ना है तो अलग ब्रांच, अगर आपको सब्जी के बारे में पढ़ना है तो अलग ब्रांच, अगर आपको फूल के बारे में पढ़ना है तो अलग ब्रांच। ऐसे करते करते horticulture की बहुत सी ब्रांचेस डिवाइड की गई हैं ताकि उनका अध्ययन बहुत अच्छा हो सके। तो उनमें सबसे पहली जो ब्रांच आती है वो आती है आपकी कौन सी, वो आती है आपकी पोमोलॉजी। क्या आती है बाबू, पोमोलॉजी आती है। अब ये पोमोलॉजी का होती है, दूसरी ब्रांच होती है ओलेरीकल्चर, तीसरी होती है फ्लोरिकल्चर, चौथी होती है, मतलब चौथी क्या, मेडिसिनल एरोमेटिक उसी में आता है, प्लांटेशन और पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट। मुख्यतः हमारे पास पोमोलॉजी, ओलेरीकल्चर, फ्लोरिकल्चर और इनका मैनेजमेंट, यानी चार ही ब्रांच हम मानते हैं। पहली जो हमारी पोमोलॉजी है, ठीक है, पोमोलॉजी मतलब क्या होता है, पोमोलॉजी, पोमम, पोमम जो है ये एक लैटिन लैंग्वेज का शब्द है और लॉजी जो है ये ग्रीक लैंग्वेज का शब्द है, ठीक है। पोमो जो है ये लैटिन लैंग्वेज का शब्द है और लॉजी जो है वो एक ग्रीक लैंग्वेज का शब्द है। पोमम का अर्थ लैटिन में होता है फल, क्या होता है बाबू, फल, फ्रूट। और लॉजी का मतलब होता है ग्रीक भाषा में अध्ययन करना, ठीक है, पढ़ाई करना, है ना। तो पोमोलॉजी क्या हो गया कि फलों के बारे में अध्ययन करना ही क्या कहलाता है, पोमोलॉजी कहलाता है। बहुत सिंपल समझना, फलों के बारे में ही अध्ययन करना क्या कहलाता है, पोमोलॉजी कहलाता है। सिंपल सी बात है। और पोमोलॉजी किस भाषा का शब्द है, जरा बोलो कमेंट के अंदर, बोलो बोलो बोलो, पोमोलॉजी किस भाषा का शब्द है? तो भैया जी ये लैटिन और ग्रीक दोनों भाषा का शब्द है, ठीक है। ये क्वेश्चन मल्टीपल टाइम पूछा गया है, नाबार्ड में भी पूछा गया था। अच्छा, अब एक दूसरी ब्रांच आती है, दूसरी ब्रांच जो होती है उसे बोलते हैं ओलेरीकल्चर। क्या बोलते हैं बाबू, ओलेरीकल्चर, यानी कि सब्जी विज्ञान हिंदी में बोलते हैं। ओलेरीकल्चर की हिंदी सब्जी विज्ञान नहीं होती। अरे सर कैसी बात कर रहे हैं, हम तो पढ़े हैं। आओ तुमको एक बात बताते हैं। देखो फ्रूट का मतलब क्या होता है, फल का मतलब क्या होता है और सब्जी का मतलब क्या होता है, पहले जानो। देखो ऐसे बैठना जैसे कतई पहली बार बैठे हुए हो, ठीक है, हाँ, आन मिलो सजना की कैटेगरी में बैठना, फिर तुम देखो। तो देखो भैया, फल का मतलब क्या होता है, यानी कि फ्रूट का मतलब क्या होता है। फ्रूट का मतलब होता है कि जो राइपेंड ओवरी है, क्या है बाबू, राइप ओवरी है, तो राइपेंड ओवरी को क्या बोलते हैं, फल बोलते हैं। यानी कि परिपक्व जो अंडाशय है, यानी पौधे का कोई भी ऐसा भाग जो अंडाशय से विकसित हो रहा है उसे हम क्या बोलेंगे, फल बोल देंगे। बहुत बढ़िया सर जी, यानी परिपक्व अंडाशय क्या कहलाता है, फ्रूट कहलाता है। तो सर सब्जी क्या है, सब्जी समझो, सब्जी और फल एक दूसरे के विपरीत नहीं है।
सब्जी भी क्या है, ये भी परिपक्व अंडा से हो सकती है, लेकिन सब्जी का मतलब क्या होता है? वेजिटेबल का मतलब होता है पौधे का कोई भी ऐसा भाग, अपने कर्ण पल्लव एकदम खुले रखना। मैं क्या बोल रहा हूं, पौधे का कोई भी ऐसा भाग जिसे आप क्या करते हो, पका कर या कुकिंग करके, कुक करके खाते हो, उसे हम सब्जी बोलते हैं। अब ये पॉइंट दिमाग में रखना, मैं अभी आपको प्रूफ करने वाला हूं। सब्जी क्या है? पौधे का कोई भी ऐसा भाग जिसे आप कुक करके खाते हो, ठीक है, पका के खाते हो, मतलब पका मतलब कुकिंग करके, उसे हम क्या बोलते हैं, सब्जी बोल देते हैं। मतलब, मतलब आप एक बात बताओ, ठीक है, आप एक बात बताओ, आपने कटहल की सब्जी खाई है? हाँ या ना बोलो जरा अल्लाह। आपने आम की सब्जी भी खाई होगी, खट्टे आम की सब्जी बनाते मीठी मीठी चीनी डाल के, ठीक है। आपने जो है वो आ, क्या बोलते तो मैं और बताओ, सेब के खट्टे सेब की सब्जी भी खाई होगी। तो आम, सेब और ये कटहल, ये तो सब हम लोग पोमोलॉजी में पढ़ते हैं, तो सब्जी क्यों है? तो सब्जी और फल में से कोई विरोधाभास नहीं है, है ना। सब्जी क्या होता है कि पौधे का कोई भी भाग जिसे हम कुक करके खाते हैं, यानी कि कोई भी फ्रूट सब्जी हो सकता है, बस उसका यूटिलाइजेशन कैसे करते हैं वो पौधा होना चाहिए। बात बढ़िया। तो सर जी एक बात बताओ, हाँ टमाटर भी सब्जी है, टमाटर फल भी है। अच्छा सुनो, तो सर जी ओलेरीकल्चर क्या है, आओ समझते हैं। ओलेरीकल्चर जो है ये एक लैटिन लैंग्वेज होता है। लैटिन लैंग्वेज में वर्ड होता है ओलेरिस। ओलेरिस और कल्चरा दोनों क्या है, एक लैटिन लैंग्वेज के वर्ड होते हैं, ठीक है। ओलेरिस का मतलब होता है पॉट, यानी कि गमला। क्या होता है बाबू? पॉट, पॉट हर्ब। क्या होता है ओलेरिस मतलब? पॉट हर्ब। अब कल्चरा मतलब होता है कल्टीवेशन करना, उनका प्रोडक्शन करना, एक तरीके से कल्टीवेशन करना। तो ऐसी सभी प्लांट जो पॉट के अंदर ग्रो की जा सकते हैं और उनको फिर हम कुक करके खाएं या कैसे भी खाएं, मतलब कुक कर छोड़ो, पौधे का कोई ऐसे सभी पौधे जो पॉट के अंदर ग्रो हो सकते हैं, ठीक है, और जिनमें फ्रूट की वेयरिंग होती है, है ना, उन्हें हम सबको सब्जी बोल देते हैं, समझो, या उन सबका अध्ययन ओलेरीकल्चर कहलाता है। तो ओलेरीकल्चर क्या होता है? कोई भी ऐसा पौधा जो हम पॉट के अंदर ग्रो कर सकते हैं और जिनमें फ्रूट की वेयरिंग होती है या उनका यूटिलाइजेशन ह्यूमन पर्पज के लिए होता है, उससे हम क्या बोलते हैं? ओलेरीकल्चर बोल देते हैं। तो ओलेरीकल्चर की हिंदी सब्जी विज्ञान नहीं है, ठीक है। ओलेरीकल्चर की हिंदी होती है पॉट को हिंदी में क्या बोलते हैं? पॉट को, हाँ, गमले के अंदर उगाए जाने वाले साग। हाँ, किताबों में लिखा रहता है, किताबों में क्यों लिखा रहता है वो भी प्रूव करते हैं, ठीक है। तो गमले के अंदर कोई भी जो साग हम उत्पादन करते हैं उन्हें हम सब्जी, उन्हें हम ओलेरीकल्चर बोल देते हैं, ठीक है। अब ज्यादातर जिनको हम कुक करके खाते हैं, ज्यादातर वो ज्यादातर पॉट के अंदर ग्रो हो सकते हैं, इसीलिए उन सबको अध्ययन के दृष्टिकोण से ओलेरीकल्चर में रखा गया है, समझे? हाँ, अध्ययन के दृष्टिकोण से ओलेरीकल्चर में रखा गया है। सर जी आप देखो, दत्त नायक जी बोल रहे हैं कि सर जी नेट वेजिटेबल साइंस की जो है वो कब से, जो कब से क्या होगा। बाबूजी मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये लास्ट में पूछ लेना। वैसे प्रतिभा मैम की शादी हो, हो मतलब हो गई है, अब जब वापस आएंगे दस पंद्रह दिन बाद तब स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो तो पहले मुझे ये बताओ कि ओलेरीकल्चर और पोमोलॉजी में फर्क समझ में आ गया। फिर मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। जैसे कि एक बात बताओ, क्या तुमने कभी खरबूजा की सब्जी खाई है या तुमने कभी तरबूजा की सब्जी खाई है? बोलो, तरबूज और खरबूज कभी खाए हो कि ना खाए हो? बोलो बाबू, है लल्ला, तरबूज और खरबूज की सब्जी खाई है कभी? बहुत कम खाए हो, अचार भले खाए हो, सब्जी उब्जी कहाँ बनती है? उन्हें तो हम आराम से प्लांट के अंदर पक जाते हैं तभी खाते हैं, या थोड़ा खरबूजा थोड़ा कच्चा थोड़ा तभी हम लोग ऐसे कच्चे खाते हैं फटाफट, फिर पका के खाते हैं, सिंपल सी बात है। लेकिन वो सब किसमें अध्ययन करते हैं हम? उन सबको ओलेरीकल्चर में ही अध्ययन करते हैं। ऐसे तो उनको ना रख, ना करते। तो ओलेरीकल्चर में क्यों करते हैं? क्योंकि बाबू जी वो पॉट के अंदर इजीली ग्रो हो सकते हैं। भाई एक कद्दू को उगाने के लिए या एक खरबूजा को उगाने के लिए, एक तरबूजा को उगाने के लिए तुम्हें ऐसा थोड़ी चाहिए कि, कि तुमको बहुत बड़ी वो, अ, मतलब गहराई में उसकी जड़ें जाती हैं। तुम गमला में लगा दो खरबूजा तुम्हारा गमला में ग्रो हो जाएगा, है लल्ला, समझे? तो ओलेरीकल्चर क्या होती है? ऐसी सभी चीजें जो पॉट के अंदर ग्रो हो सकती हैं। अब आजकल ओलेरीकल्चर पॉट में नहीं ग्रो होती है, खेतों में हम लोग लगा लेते हैं तो कमर्शियल स्टेट पे हो गया है, पर वो सब हो तो सकते ही है। समझिए मेरी बात को। चलो अब ऐसे तुम्हारा कटहल है, कटहल की सब्जी खूब खाते हैं, पर कटहल पोमोलॉजी में पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि उसका बड़ा पेड़ होता है, वो पॉट के अंदर इजीली ग्रो नहीं हो सकता। समझिए मेरी बात। तो ओलेरीकल्चर का मतलब समझ में आ गया। अच्छा, ओलेरीकल्चर सब्जी क्या होती है, फल क्या होता है, और ओलेरीकल्चर क्या होता है, तीनों अलग अलग बातें हैं। समझ में आ गई कि नहीं? है लल्ला, बेसिक पढ़ेंगे एकदम एकदम एक एक पॉइंट पढ़ेंगे, मजा आ जाएगा तुम्हें। प्यार से बैठो, है बाबू। चलो आगे देखते हैं। अब तीसरी ब्रांच क्या आती है? देखो बाबू, ये सब लिखा हुआ है, सब जो हम बोल रहे हैं सब अंग्रेजी नहीं, सब लिखा हुआ है, टेंशन ना लो। देखो अगली ब्रांच होती है हमारी फेवरेट, तुम्हारी फेवरेट होनी चाहिए। ऐसा नहीं फेवरेट तो आया ना, ना। आजकल हम फ्लोरिकल्चर डी ट्रिपल एस बहुत दिनों से पढ़ा रहे हैं, आज उनको पढ़ाते हैं जैस्मीन, ठीक है। अब तो, तुम्हारा ज्यादा नहीं आएगा, टेंशन ना लो। तो फ्लोरिकल्चर क्या होता है? देखो बाबू, फ्लोरिकल्चर यानी फ्लावर, पुष्पों का अध्ययन, ठीक है। फ्लोरिकल्चर भी लैटिन लैंग्वेज का शब्द है, और पुष्पों की जो, पुष्प का जो कल्टीवेशन है, ठीक है, पुष्प का जो कल्टीवेशन है, यानी उनके बारे में जब हम लोग उनको उगाते हैं तो उस उगाने की विधि को हम लोग किसमें देखते हैं? फ्लोरिकल्चर में देखते हैं। लेकिन बाबूजी फ्लोरिकल्चर भी दो प्रकार की होती है। अच्छा एक बात बताओ यार मन से अपने, एक तुम ऐसे आदमी हो कि तुम भाई दो चार पांच हेक्टेयर में फ्लावर लगा दिए हो, है लल्ला, वो भी फ्लोरिकल्चर है। और कभी कभी तुमने अपने घर के सामने फ्लावर लगा लिए है बाबू, हाँ, कि थोड़ा गार्डन सुंदर रहे, भगवान भोले जी को समर्पित करने के लिए या भगवान जी को समर्पित करने के लिए तुम फ्लावर लगाए हुए फिर तोड़ लेते हो, भगवान जी की पूजा करते हो, अपने ठीक है, आगे आगे बढ़ते हो। तो आप मेरी बात समझो, दोनों प्रकार के कल्टीवेशन में कोई फर्क तो होगा। एक वो व्यक्ति है जो बहुत बड़े स्तर पर 10 20 15 हेक्टेयर में है, एकड़ों में फ्लावर की कल्टीवेशन कर रहा है, और एक वो है जो किसी के ऐसे प्यार से तोड़ के गजरा लगा लेता है, हाँ वो ये लो, हाँ, या मान लीजिए तुम एस्थेटिक पर्पज के लिए, रिलीजियस पर्पज के लिए, खुद के मन सुख के लिए तुम किचन के गार्डन में प्यारा से फ्लावर लगाए हो। दोनों है तो फ्लोरिकल्चर ही, पर फर्क क्या है? फर्क ये है, देखो फ्लोरिकल्चर दो प्रकार की होती है, एक होती है वाणिज्यिक, एक होती है सजावटी, यानी कि होती है कमर्शियल फ्लोरिकल्चर और एक होती है ऑर्नामेंटल फ्लोरिकल्चर। कमर्शियल फ्लोरिकल्चर और ऑर्नामेंटल फ्लोरिकल्चर में क्या फर्क है? कमर्शियल फ्लोरिकल्चर मतलब क्या होता है? Deals with the cultivation of flower crop grown on the commercial scale. बहुत बड़े स्तर पर तुम क्या कर रहे हो, बहुत बड़े स्तर पर प्रॉफिट अर्न करने के लिए, पैसा कमाने के लिए, रेवेन्यू गेन करने के लिए जब तुम फ्लावर का प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल लेवल पे करते हो तब उसे बोलते हैं वाणिज्यिक फलों की, फूलों की खेती या फिर कमर्शियल फ्लोरिकल्चर। और सजावटी मतलब क्या होता है, जब तुम हैप्पीनेस के लिए, प्लेजर के लिए, ठीक है, रिलीजियस पर्पज के लिए, किचन गार्डन पर्पज के लिए, ठीक है, सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए, ठीक है, या किसी चीज को सजाने के लिए जब तुम फ्लावर का प्रोडक्शन करते हो या फ्लावर की क्रॉप को लगाते हो तो तुम उसे क्या बोलते हो, सजावटी या फिर ऑर्नामेंटल बोल देते हो। क्या बोलते हो बाबू? तब उसे हम सजावटी या फिर ऑर्नामेंटल बोल देते हैं, ठीक है। जैसे आप हमारे पीछे देख रहे हो, ये सब कमर्शियल ही तो है। आप देखो यहाँ पर पॉली हाउस के अंदर लगाया गया है, इसे हाईटेक हॉर्टी फ्लोरिकल्चर बोलते हैं। एक बाबू होती है हाईटेक horticulture, या हम हाईटेक फ्लोरिकल्चर बोल सकते हैं। हाईटेक फ्लोरिकल्चर भी एक बड़ी चीज है। हाईटेक फ्लोरिकल्चर क्या होती है, जब हम फ्लावर को क्या करते हैं कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में, मतलब ऐसी फ्लोरिकल्चर, ऐसे फ्लावर जो पर्यावरण पर निर्धारित नहीं है, ठीक है, और जिनमें अच्छा खासा उत्पादन होता है और क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है, उस प्रकार के कल्टीवेशन को काम हाईटेक फ्लोरिकल्चर बोल देते हैं। चाहे वो हाईटेक हो, चाहे वो यहाँ पर देखो हमारे किसान देवता जी खड़े हुए हैं और पूरा गेंदा गदा लगा हुआ है, ये भाई साहब सजावटी ग्रुप में बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं होगा, इंडस्ट्रियल लेवल पर होगा। तो ये सब कुछ क्या है, ये सब आप, आपका कमर्शियल है, ये सब क्या है, कमर्शियल है। दूसरा हमारा क्या होता है, ऑर्नामेंटल। ऑर्नामेंटल क्या होता है, ठीक है, जैसे पर्दे में रहना तो पर्दा ना उठाओ, पर्दा अगर उठ गया तो हाँ तो हाँ इधर देखो, ये देखो भैया प्यारा सा टॉमी टुमकुड़ी, ठीक है, ये सब जो जितने फ्लावर लगाए गए हैं इनका इंडस्ट्रियल यूज को नहीं है। आप ये प्यारा सा फ्लावर देख रहे होंगे, ओ my God sorry sorry, ठीक है, हाँ ये जो फ्लावर देख रहे हैं ये भी ऑर्नामेंटल है, लेकिन आजकल लोग इसके लिए पैसा लेते हैं भैया, सजाने के लिए, दूल्हा यहाँ सजाया जाता है, दुल्हन यहाँ सजाई जाती है, ठीक है, तो फिर काम तो अपना वो अपना वाणिज्यिक भी यूज ही कर रहे हैं एक तरीके देखा जाए तो, ठीक है। लेकिन आता किसमें ये सब आता, ये सब जो है, हाँ ये डायग्राम हटा देंगे, सही नहीं लग रहा।
तुम नहीं देख रही है, किसी और की बीवी है वो। चलो क्लियर हो गया यहाँ तक, बोलो बताओ भैया। तो फ्लोरिकल्चर भी समझ में आ गया होगा, अभी मैं आपको और अच्छे समझाऊंगा, परेशान हो, क्लियरिटी एकदम, कोई टेंशन नहीं, कोई समस्या नहीं, कोई परेशानी नहीं। आगे देखो, आगे बढ़ते हैं। फिर इसमें आता है अर्बोरिकल्चर क्या होता है। अच्छा ये पीछे हम ले लेके आ जाते हैं ताकि तुम थोड़ा इंटरेस्ट बना रहे, वरना ये डायग्राम की जरूरत नहीं होती है, तुम चुपचाप इसमें बात सुन सकते हो। अर्बोरिकल्चर क्या होता है? अब अर्बोरिकल्चर क्या है, अब एक बात बताओ भाई, उद्यान विज्ञान में, horticulture में तुम बहुत से ऐसे क्रॉप भी पढ़ते हो या ऐसे प्लांट भी देखते होगे जो गार्डन को बड़ा सुंदर बनाते हैं, लेकिन वो छोटे भी नहीं है और उनमें फल भी नहीं आते हैं, लेकिन उसमें बड़े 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 प्लांट हैं जिनमें फ्लावर बड़े अच्छे आ रहे हैं, बड़े सुंदर बना रहे हैं, उन्हें किसमें पढ़ेंगे? यानी कि कुछ आप ऐसे पौधे देखोगे, कुछ ऐसे पौधे देखोगे, ये ऐसे देखो, ये बड़े बड़े ऐसे पेरेनियल ट्री जो गार्डन की, उद्यान की सुंदरता बढ़ाने में मदद करते हैं, ऐसे पेरेनियल ट्री जो उद्यान की सुंदरता बढ़ाने में, यानी कि हम कह सकते हैं कि उसकी क्या करने में, उसकी लैंडस्केपिंग में बहुत अच्छे से प्रयोग हो रहे हैं, उन्हें उन उस प्रकार के वृक्षों का अध्ययन किसमें करेंगे? तो पेरेनियल ट्रीज जो कि गार्डन के ब्यूटिफिकेशन में इस्तेमाल हो रहे हैं, उनका अध्ययन अर्बोरिकल्चर कहलाता है। हाँ लल्ला, हाँ गुलमोहर वगैरह, तो इनका अध्ययन क्या कहलाता है? अर्बोरिकल्चर। देखो एक सिल्वीकल्चर होता है, एक अर्बोरिकल्चर होता है, दोनों में पेरेनियल ट्रीज की स्टडी की जाती है और उन्हीं उन्हीं का कल्टीवेशन किया जाता है, स्टडी नहीं, उन्हीं का कल्टीवेशन किया जाता है। तो सिल्वीकल्चर में क्या होता है, जो फॉरेस्ट क्रॉप्स होती हैं, जो फॉरेस्ट वाले होते हैं, ठीक है, जो जंगली, एक तरह जो जंगल में लगे हुए प्लांट्स होते हैं, उनके बारे में जब हम पढ़ते हैं तो वो हमारे, या उनके बारे में जब उनका जब कल्टीवेशन करते हैं उसे सिल्वीकल्चर बोलते हैं, ठीक है। और जब हम लोग ऐसे प्यारे प्यारे ट्रीज की स्टडी करते हैं जो कि सुंदरता बढ़ाने में हेल्प कर रहे हैं, तो उन्हें अर्बोरिकल्चर बोलते हैं, ठीक है। तो अर्बोरिकल्चर समझ में आ गया? बोलो बाबू। अच्छा पढ़ भी देते हैं तो वो फिर पढ़ते नहीं हो कुछ भी, पढ़ देते हैं। देखो इंग्लिश में पढ़ते हैं, this branch deals with the raising a perennial tree meant for the shade avenue ornamental purpose, तो उसे हम बोल देंगे अर्बोरिकल्चर। ये हिंदी लिखी हुई है, सजावटी उद्देश्य के लिए बारहमासी पेड़ों को उठ, उठ, लगाने लिखा दे, उठाने संबंधित है, जैसे पॉलीथिया स्पेथिया, ठीक है, ये देख लो। चलो यहाँ तक क्लियर हो गया, हाँ ओके। आशीष कुमार लिख रहे हैं, आशीष कुमार, अरे पढ़ा लो। आगे देखो, अगला देखो, फिर आती है प्लांटेशन क्रॉप। अच्छा एक बात बताओ, प्लांटेशन क्रॉप क्या होती है? तो कोई बता सकता है प्लांटेशन क्रॉप का मतलब क्या होता है? बोलो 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 बोलो। देखो हम प्रश्न बहुत पूछेंगे और तुम्हें एकदम डॉर्मेंट होकर नहीं बैठना है, जब तक हम पढ़ाएं तब तक तुम्हें फटाफट फटाफट एक्टिव होकर बैठना है। बहुत बढ़िया। तो प्लांटेशन क्रॉप क्या होती है बोलो। अब यार एक मेरी बात समझो, After processing, after process, used after processing. अरे वाह चंदन, हाँ बीए वाले हो गया। <laughs> चलो, तो प्लांटेशन क्रॉप क्या होती है? ऐसी फसलें जिनका प्रोडक्शन हम बहुत ही बाण, बहुत ही मतलब वाणिज्यिक दृष्टिकोण से या कमर्शियल लेवल पे करते हैं। ऐसी फसलें जिनका प्रोडक्शन हम बहुत कमर्शियल स्केल पे कर रहे हैं और जिनका कंजप्शन यानी जिनकी खपत हम कैसे कर रहे हैं, आफ्टर प्रोसेसिंग ही कर पा रहे हैं। आप एक बात बताओ, क्या तुम चाय को डायरेक्ट तोड़ के तुम चाय पत्ती बना लोगे, हैं? या तुम ऐसा करते हो सीधे तुम आ, काजू तोड़ते हो और काजू आ, खाने लगते हो, हैं? या तुम ऐसा करते हो कोकोआ से डायरेक्ट डेयरी मिल्क बन जाती है, तो तोड़ा खोया डेयरी मिल्क जैसा स्वाद आ रहा है, है? ऐसा करते हो कि भैया अखरोट तोड़ा, अखरोट डायरेक्ट तुम्हारा वैसे बन गया, हालांकि अखरोट तो उसमें टूट के बन जाता है, है? और कॉफी, कॉफी क्या ऐसे ही तुम तोड़ा तो, तो तुरंत तुम सीधे दो बीज तोड़े डाल दिए सीधे दूध में, बन गई कॉफी, नहीं होता ना। तो हमें इनकी प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। नारियल, नारियल की प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। तो ऐसी फसलें जिनके, जिन्हें हम लोग क्या करते हैं, जिन्हें हम बहुत बड़े स्तर पर प्रोड्यूस करते हैं, जिनका प्रोडक्शन बड़े ज्यादा लेवल पे होता है और जिनका कंजप्शन आफ्टर प्रोसेसिंग ही हो सकता है, यानी प्रोसेसिंग के बाद ही उनका कंजप्शन हो सकता है, तो उसे हम प्लांटेशन क्रॉप बोल देते हैं। समझ गए? तो प्लांटेशन क्रॉप क्या होता है बाबू, हमने बोल भी दिया है कि ऐसी फसलें, रोपड़ फसलें, वह फसलें जिनकी खेती बड़े समीपस्थ क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर की जाती है और किसी व्यक्ति या कंपनी के स्वामित्व या प्रबंधन में होती है और जिनकी उपज का उपयोग प्रसंस्करण के बाद ही किया जा सकता है, उसे हम क्या बोलते हैं, रोपड़ फसलें बोल देते हैं। जैसे कॉफी, चाय, रबड़, नारियल, कोको या कोकोआ। बोलो बाबू, तो प्लांटेशन भी समझ में आ गया होगा, एकदम क्लियर है। आराम से बैठना, देखो पहली क्लास है, बेसिक है एकदम। फिर आता है स्पाइसेस क्या होता है, कॉन्डिमेंट्स क्या होता है, ठीक है। स्पाइसेस क्या होता है बाबू और कॉन्डिमेंट्स क्या होता है, बहुत प्यारी प्यारी चीजें हैं, हाँ, एकदम प्यारी प्यारी चीजें हैं, समझो। स्पाइसेस और कॉन्डिमेंट्स हिंदी में हम कह सकते हैं मसाले, दोनों मसाले ही हैं, पर मसालों में भी मसाले, मसालों की बात में भी एक मसाला है। मसाला ये है कि तुम लोगों में से खाना बनाना आता है तुम लोगों किसी को है लल्ला, खाना वाना बना लेते हो नहीं बना लेते हो? एक तो लाइट बहुत कम है आजकल, इतनी कम लाइट में आंखों को तो सही होती है, लेकिन हमें ऐसा लगता है क्या, हाँ हम तुम्हारे सामने कल से फाउंडेशन लगा के आया करेंगे, विटामिन ई का सेवन करो, फाउंडेशन लगाओ। <laughs> अच्छा खाना वाना आता बोल रहे हो, चलो बढ़िया बात है। सुनो तो हाँ क्या कह रहे थे, हाँ हम ये कह रहे थे कि मेरी बात समझो, खाना जो तुम बना रहे हो कभी कभी ऐसा होता है कि बगल में पूरी बन रही है, छोले बने हुए हैं, हैं? अरे भाभी छोला बनाई हो क्या, ठीक है, दूर से उसका एरोमा आ जाता है, ठीक है। और कभी कभी बड़ा अच्छा स्वादिष्ट खाना बनता है लेकिन एरोमा बिल्कुल नहीं आता, यानी कि जो फ्रेग्रेंस है वो नहीं आती। क्यों?
देखो बाबू, जब खाने के अंदर तुम्हें फ्रेग्रेंस ऐड करनी है, अरोमा ऐड करना है, हैं, फ्लेवर और टेस्ट में फर्क होता है, टेस्ट परमानेंट होता है, फ्लेवर परमानेंट नहीं होता, वो उड़ जाता है। एरोमा फ्लेवर एरोमा जैसा होता है, फ्रेग्रेंस जैसा होता है। तो जब तुम्हें खाने के अंदर एरोमा ऐड करना है, ठीक है, तब तुम क्या करोगे, उसमें स्पाइसेस डालोगे, जैसे सिनामन है बाबू, क्या बोलते हैं हिंदी में, दालचीनी है, इलायची, काली मिर्च, ठीक है, लौंग, और सुनो आ, केसर, ये भाई साहब सब क्या हैं, ये सब खाने के अंदर एरोमा ऐड करते हैं। भाई साहब केसर वाली दूध पियो तो, तो, तो खाना नहीं एक तरीके देखा जाए तो, लेकिन तो अलग से ही फ्रेग्रेंस आती है, ठीक है। तो जब कोई चीज खाने के अंदर ज्यादा मात्रा में एरोमा ऐड करती है तो उसे बोलते हैं स्पाइसेस, ठीक है। हाँ, और कॉन्डिमेंट्स क्या होते हैं, जो खाने के अंदर सिर्फ और सिर्फ टेस्ट जनरेट करते हैं। हल्दी जो है, हल्दी का कोई टेस्ट होता है, ठीक है, सॉरी हल्दी का कोई अरोमा होता है कि हल्दी डालोगे कि तुम अरोमा आ जाएगा? नहीं। मिर्च का नहीं अरोमा होता है बाबू, धनिया का नहीं होता, अदरक का नहीं होता। अरे सर जी कैसी बात कर रहे हो, चाय में अदरक डालो अलग से ही आती लल्ला चाय, अदरक चाय के लिए नहीं बोल रहे, अदरक खाने में बोलो, खाने मतलब कड़वाहट के लिए डाली जाती है, कड़वाहट के लिए। तो ये सब टेस्ट जनरेट करते हैं। अच्छा, एक एक रील देखी थी हमने इंस्टाग्राम पे, एक भाई साहब महोदय बता रहे थे कि तेल क्या है, तेल को ऐसे करो, जीभ पे टच करो, ऐसा लगता है कि कोई स्वाद नहीं है, हम बिना तेल की सब्जी बना सकते हैं, हम पानी से वगैरह वगैरह, वो बड़ा समझा रहे, किसी ने देखी रील तो देखी होगी, ठीक है। अब उन महोदय को कैसे बताएं, अब बता भी रहे थे लोग नीचे करते वाह what a recipe, ठीक है। मेरी बात समझो, हल्दी में भी कोई टेस्ट नहीं होता है, प्याज में भी कोई ऐसा नहीं कि वो भयंकर टेस्ट होता है, कच्चा प्याज नहीं खा पाओगे तुम, लेकिन जब वही प्याज जो है जब भुंजता है ना, और फिर वो अच्छा फ्रेग्रेंस क्रिएट करता है, फिर वो एरोमा क्रिएट करता है, है लल्ला। ऐसे जो तुम काली मिर्च खाओगे या तुम हल्दी ऐसे उठाओ, हल्दी जीभ पे रखो, तुमको बहुत अजीब लगेगा, लेकिन जब हल्दी वही कहलती है तेल के साथ मिलकर और फिर वो जनरेट करती है। तेल, तेल से भी खाने के अंदर क्या करता है, वो भी तेल खाने के अंदर फ्लेवर ऐड करता है, पर क्या करें आदमी अल्पज्ञानी, ठीक है। तो मतलब ये, हाँ देखिए तुम लोगों ने बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये कॉन्डिमेंट्स क्या होते हैं, हाँ कॉन्डिमेंट्स क्या होते हैं कि जो खाने के अंदर टेस्ट जनरेट करते हैं, ठीक है, उन्हें कॉन्डिमेंट्स बोलते हैं। और स्पाइसेस क्या होते हैं, जो खाने के अंदर एरोमा ऐड करते हैं, ठीक है। हाँ क्लियर है बात, और कोई दिक्कत? चलो, तो स्पाइसेस और कॉन्डिमेंट्स फर्क समझ में आ गया। अब बाबू हिंदी में दोनों को मसालों मसाला ही बोलते हैं, मसाले मसालों, <laughs> ठीक है, हिंदी मसाले बोलते हैं, हिंदी में याद करना, इसकी अंग्रेजी याद रखना, कॉन्डिमेंट्स और स्पाइसेस, इसकी अंग्रेजी में आ सकता है, ठीक बाबू। आगे देखो, फिर आता है क्या, लैंडस्केप गार्डनिंग। अब लैंडस्केपिंग क्या होता है, लैंडस्केपिंग होता है भाई तुम्हें अपने उद्यान को कितना बेहतर दिखाना है, कितना सुंदर दिखाना है। तो उद्यान की जो सुंदरता होती है वह सुंदरता क्या कहलाती है, वो मतलब पूरे गार्डन का जो ब्यूटिफिकेशन करना है, ठीक है, कि भाई तुमने कहा कि इसमें हैज बना दो, एज बना दो, ए ये लॉन बना दो, लॉन जानते हो, ये देखो लॉन बनाया जा रहा है, ये ऐसे टेढ़ी मेढ़ी डिजाइन कर दो, है बाबू, ये देखो बड़े ऐसा फ्लावर लगा दो, वैसा फ्लावर लगा दो, ठीक, एंट्री गेट अच्छा बना दो, ठीक है, बोगनविलिया लगा दो, कोई भी चीज लगा दो।
तो गार्डन की सुंदरता बढ़ाने के लिए, ठीक है, या गार्डन की सुंदरता कैसे बढ़ाएं, ठीक, पूरे गार्डन को ब्यूटिफिकेशन कैसे करें, उन सब के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो वह हमारी ब्रांच होती है लैंडस्केप गार्डनिंग। यानी it deals with the planting and execution of ornamental garden पर लैंडस्केप गार्डन कहलाता है, ठीक है। तो किसी भी गार्डन को ब्यूटीफाई कैसे करना है उनका अध्ययन हम लोग लैंडस्केपिंग में करते हैं। और आखिरी ब्रांच आती है पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी, यानी कि पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट। आपने इतना प्रोडक्शन कर लिया है फल का, फूल का, सब्जियों का, उनका हार्वेस्ट के बाद मैनेजमेंट कैसे करोगे, उनका प्रिजर्वेशन करना, उनको मार्केट में जब भेजोगे, ठीक है, तो वो खराब ना हो। भैया लीची बिहार में कितना होती है, लेकिन 20 से 30% लीची जो है प्लांट से अलग होने के बाद ट्रांसपोर्टेशन में खराब हो जाती है। तो हम कोई मान लीजिए कि एप्पल है, एप्पल का तुम जेम बना दो, गुआवा की जेली बना दो, jam, jelly, marmalade, candy, toffee, ठीक है, मुरब्बा है बाबू, ये भैया कैनिंग करना, ये सब कुछ जो है क्या है, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट है। यानी कि अपने प्रोडक्ट का हार्वेस्ट होने के बाद मैनेजमेंट कैसे करोगे, वह ब्रांच क्या कहलाती है, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट कहलाती है। और ये पूरा जो तुम्हें हम पच्चीस तीस मिनट से पढ़ा रहे हैं, ये पूरी कहलाती है horticulture. तो क्या आपको horticulture का मतलब समझ में आ गया? बोलो बाबू। इसी में मेडिसिनल और एरोमेटिक फायदा छूट गया है। होता क्या जान लो, दवाइयां बनाने के, जैसे दवाइयां मेडिसिनल होते हैं और जैसे इसेंशियल ऑयल, कॉस्मेटिक्स वगैरह बनते हैं, वो आपके आपके एरोमेटिक होते हैं। ठीक बाबू, तो हाँ समझ में आ गया कि क्या होता है horticulture. बेसिक्स में यही होता है कि horticulture क्या होता है। अब यहां पर एक और बात निकल के आती है कि horticulture समझ लिया, ठीक है, बहुत अच्छा समझ लिया, बहुत बेहतरीन। अब हम धीरे धीरे आगे मूव करना स्टार्ट करेंगे। मैं आपको हल्की पॉइंट बताऊंगा, फिर मैं आपसे डाउट भी लूंगा। और अभी क्योंकि ये क्लास यूट्यूब पे भी जाएगी तो हमें कोर्स के बारे में बताना रहता है, ठीक है। पहली क्लास हमेशा यूट्यूब पे जाती है, ठीक है। अब मेरी बात समझो, अब आपने पढ़ लिया, अब आप एंट्री ले रहे हो horticulture के अंदर। सबसे पहला आप पढ़ोगे परागण। परागण क्या होता है, ठीक है। अच्छा आपको सर जी परागण तो हमारे सिलेबस में लिखा नहीं है, ब्रीडिंग में लिखोगा क्या? अरे बाबूजी हल्का ही पढ़ाएंगे, उतना पढ़ाएंगे जितना हम आगे जब पढ़ाएं तो कंफ्यूज ना हो, अल्लाह। तो परागण क्या होता है? एक होता है निषेचन, एक होता है परागण। भाई कोई मेल है, ठीक है, और कोई पौधे का जो मेल भाग होता है ना, पॉलन, ठीक है, पुंकेसर, वो मादा तक पहुंचता है। मेल का फीमेल तक पहुंचना क्या कहलाता है? परागण कहलाता है। मैंने क्या बोला? मेल का फीमेल तक पहुंचना परागण कहलाता है। और पहुंचने के बाद जब वो यूनाइट हो जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे के हो गए जिंदगी भर के लिए, तो वो क्या कहलाता है? निषेचन कहलाता है। सिंपल बात समझना, मेल का फीमेल तक पहुंचना क्या कहलाता है? परागण कहलाता है। और जब वो यूनाइट हो जाते हैं, फ्यूज हो जाते हैं, तो उसे निषेचन बोल देते हैं। सिंपल सी बात। अब एक बात समझो, जैसे मान लो एक प्लांट है, अब अब इस तरह, अब वो इधर आओ, इसको तो कल पढ़ाएंगे, हल्का जान लो पहले। ला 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 ल ल ल ल ल हाँ देखो, जैसे मान लो कि ये पौधा है और इसमें जो है ये प्लांट लगे हुए हैं, ये दूसरा पौधा है, इसमें मेल है फीमेल है, इसमें मेल है फीमेल है, इसमें मेल है फीमेल है, मेल है फीमेल है, ठीक है बाबू। अब कभी ऐसा हो, ठीक है, हाँ हाँ, अरे पेपर बन का सिलेबस कब से बाबूजी आपको बताया गया है, रुको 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 रुको, बताते हैं। देखो समझो, ये जो मान लीजिए मेल है, अगर कोई मेल अपने ही फ्लावर की फीमेल पर, पर जाता है, समझो अगर कोई मेल अपने ही फ्लावर की फीमेल तक जाता है, ठीक है, ठीक, तब उसे बोलते हैं स्वयं परागण। क्या बोलते हैं? स्वयं, या कह सकते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। तो सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है? अगर कोई नर अपने ही पुष्प की मादा तक पहुंचता है तब उसे बोलते हैं स्वयं परागण, यानी सेल्फ पॉलिनेशन। और अगर कोई नर दूसरे पुष्प की मादा तक पहुंचता है, मान लीजिए ये भाई साहब दूसरे पुष्प पहुंच गए या ये यहां पहुंच गए, यहां इस मादा पर, तो जब कोई अप, जब कोई नर दूसरे पुष्प की मादा तक पहुंचता है तो उसे बोलते हैं पर परागण या क्रॉस पॉलिनेशन। क्या बोलते हैं बाबूजी? पर परागण या क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है। अब बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो स्वयं परागण को प्रमोट करती हैं और बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो पर परागण को प्रमोट करती हैं, जिनको हम लोग कक्षा दो में पढ़ेंगे, यानी कि जो सेकंड कक्षा होगी उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं। अब यहाँ पर क्योंकि पहली कक्षा है, मैं आपको बता दूं कि ये इंट्रोडक्शन क्लास थी, ठीक है। एक और चीज, अभी आपके सुधांशु सर की क्लास भी इसमें भी स्टार्ट हो जाएगी, दो चार दिन में स्टार्ट होगी, पांच दिन में, नहीं दो तीन दिन में स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा जो बच्चे टेलीग्राम पे ऐड नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ टेलीग्राम पे कैसे ऐड होना है, और फिर मैं आपसे बातचीत कर लूंगा, ठीक है, ताकि थोड़ा पहली क्लास है तो आपका इंट्रोडक्शन भी हो जाएगा और आप सबसे बातचीत भी कर लेंगे, ताकि एक प्रॉपर क्राइटेरिया रहे। और ये आपकी प-, चालीस से पैंतालीस मिनट तक क्लास चला करेगी। आज हमारी पहली क्लास है तो हम लोग डिस्कशन कर लेंगे ठीक ठाक, बाकी ज़्यादा डिस्कशन हमारा लास्ट में हुआ करेगा। हाँ, मोनोसियस प्रमोट से बिल्कुल सही है, मोनोसियस डाइसियस क्या होता है कल हम लोग डिस्कस भी करेंगे। उससे पहले मैं बच्चों को मैं अब बता देता हूँ, जो बच्चे यूट्यूब पे क्लास को देखेंगे बाद में, क्योंकि ये क्लास पहली क्लास यूट्यूब पे जानी है, है ना बाबू। तो बच्चे जो यूट्यूब पे जाने वाले हैं, मैं बता दूं आपको, आप बाबूजी अभी ये पेड का स्टूडियो यहाँ पर यूट्यूब खुलेगा भी नहीं, आपको अड्डा 24/7 ऐप डाउनलोड करना होता है जब भी आपको जाना होता है। अभी आप लोग रुके जाना, ठीक है। ऑल कोर्सेज में जाना होता है, ऑल कोर्सेज में एग्रीकल्चर में जाना होता है और एग्रीकल्चर में bihar BHO में जाना होता है। ये कंप्लीट बैच है, ये ओनली horticulture बैच है। कंप्लीट बैच भी आप इनरोल कर सकते हो, और अगर आप बीओ पे कभी पढ़ चुके हो तो ओनली horticulture बैच में इनरोल कर सकते हो। वाई now पर क्लिक करिए, ठीक है। डिस्काउंट कोड आप इस्तेमाल करिएगा, अरे बाबूजी हाँ, वाई छः सौ बारह ए, ठीक है, फॉर आकाश मेंटोरशिप आपको 1450, या आप अगर उस समय कोई और ऑफर चल रहा होगा तो मिल जाएगा आपको, ठीक है। कंप्लीट बैच अगर आपको लेना है तो कंप्लीट बैच भी आप यहाँ पे जाइएगा, ठीक है, bihar BHO में, ठीक है, वाई now पे क्लिक करिएगा और इस समय फादर, अ, जैसा जिस तरीके से चल रहा है जाइएगा, वाई छः सौ बारह ए अप्लाई करिएगा, आपको बैच प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। चलिए अपना ख्याल रखिएगा। अब आप लोग बताइए मुझे, हाँ नहीं बीए, अरे गटकू काहे करोगे, अलग से परचेज थोड़ी करना है, काहे करोगे बाबू, अलग से परचेज नहीं करना लल्ला जी, ठीक है। और पीओची की सभी क्लास कब तक, देखो अभी आपकी दो क्लास स्टार्ट होगी, फिर आगे क्लास स्टार्ट होगी, ठीक है। अभी अभी ये अंदाजा नहीं कि पेपर पेपर की डेट नहीं आई है ना, तो फाउंडेशन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आठ आठ नौ नौ क्लास स्टार्ट करेंगे। जीके जीएस आपका रिकॉर्डिंग फॉर्म में ऐड किया जाएगा, ठीक है। उसमें अगर आपको कोई डाउट होता है जीके जीएस और हिंदी, तो आपको मैं आईडी दे दूंगा, वहां पर आप अपना बातचीत कर सकते हैं। दूसरी दूसरी बिंदु ये है, दूसरा बिंदु जान लीजिए, जो बच्चे टेलीग्राम पे ऐड होना चाहते हैं उन्हें कहाँ कहाँ मैसेज करना है। देखो at the rate agri Adda two four seven T G, ये टेलीग्राम आईडी है, आपको टेलीग्राम पे डालना है at the rate agri Adda two four seven T G, यहाँ पे आप टेलीग्राम पे डालना है अपना नाम, अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट और किस ग्रुप पे ऐड होना है उसका नाम, ये आपको यहाँ फॉरवर्ड करना है। आप भाई साहब ग्रुप पे ऐड कर दिए जाएंगे कुछ समय बाद, ठीक है। अभी ग्रुप पे कुछ ऐसा चल भी नहीं रहा है, धीरे धीरे जब बच्चे ऐड हो जाएंगे तब मैं उस पर कुछ चीजें डालना स्टार्ट करूंगा, ठीक है। तो जो बच्चे पहली बार क्लास को देख रहे हैं, आपको at the rate agri Adda two four seven T G, ठीक है, पेमेंट स्क्रीनशॉट के साथ भेज देना है, आप ग्रुप पे ऐड कर दिए जाएंगे टेलीग्राम ग्रुप पे, ठीक है। बाकी इसकी कम्युनिटी अलग बनेगी तो मैं आपको बता दूंगा, समझ गए मेरी बात को। आप भाई जब बताओ, इसके अलावा आपका कोई और डाउट है तो पूछ लो, ठीक है। बताओ बाबू, देखो मैं आपसे पाँच छह मिनट डेली बात किया करूंगा, ठीक है। पहली कक्षा हो गई, अब इसके अलावा आपके और कौन सा डाउट है? ओके, पहले जो पढ़ाया वो समझ में आ गया, धीरे धीरे समझना। देखो मैं आपके horticulture बहुत मजबूत करा दूंगा, ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, पर मेरी बात मानते रहना। तो मेरी बात मानते रहो, मैंने मैं आपको बहुत मजबूत बना दूंगा, बस बात मान के प्यार से पढ़ते रहना, ठीक है। हाँ हाँ, बीओ ऐड हो, बीएचओ वाला अलग ग्रुप है, बीओ वाला अलग ग्रुप है, ठीक है। हाँ बाबूजी, हाँ कितने बच्चे ऐसे हैं जो बीओ के बैच में थे? एग्जाम कब है अभी कोई आइडिया नहीं है, अभी तो हो सकता है जल्दी हो, हो सकता है हमें लगता है इलेक्शन के बाद ना हो, तो डोंट वरी। हाँ एग्जाम का भी बाबूजी आइडिया नहीं है। ओके, तो बीओ वाले एक बार बीओ टाइप कर दें, नीतीश वो वेरी नाइस, दस, प्रणव जो भी काफी लोग बीओ, मतलब बीओ वाले बच्चे काफी आए हैं। तो जो बीओ वाले बच्चे हैं तो वो सिर्फ horticulture वाले बैच लिए होंगे मेरे हिसाब से, है बाबूजी? ओहो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, चलो बहुत बेहतरीन। हाँ चलो, तो मतलब ये है कि बीओ में आप कम से कम मुझ पर भरोसा कर सकते हो। अच्छा मैं आप एक वाले भी है, वो बढ़िया, ठीक है। डोंट वरी, इसमें डिटेल पढ़ाया जाए, बीओ में थोड़ा कम पढ़ाया गया था, horticulture में ज़्यादा पढ़ाया जाएगा, सिंपल सी बात है भाई, दोनों में बड़ा फर्क तो है, महापेक वाले भी है तो महापेक वाले भी है, अब बहुत बढ़िया। चलो ओके, जो आपके दोस्त वगैरह हैं उन्हें आप बता देना, ठीक है, उनको डिस्काउंट कोड वाई छः सौ बारह ए बता देना, ठीक है, आराम से बच्चे इनरोल कर लेंगे। हाँ टेलीग्राम पर देंगे, टेलीग्राम हाँ ए फोर साइज वाली टेलीग्राम पे भी दे देंगे, और अभी नहीं देंगे ना, ना अभी नहीं देनी है, जब बच्चे ऐड हो जाएंगे तब देंगे, ऐप पे भी तभी अपलोड करेंगे, डोंट वरी, अभी ये नॉर्मल पीडीएफ अपलोड कर देंगे, परेशान ना हो।
हिंदी की क्लास आपको रिकॉर्डिंग फॉर्म में ऐड कर दी जाएंगी, don't worry, tension no Rajiv, thank you so much. Okay बाबूजी, चलो अब कल मुलाकात करते हैं चार बजे, ठीक है। छोटी छोटी बातें एकदम ध्यान रखना, पहली कक्षा है, आराम से करो, फिर हम लोग धीरे धीरे आपको लेवल बढ़ाते चले जाएंगे, पर ध्यान पूर्वक पढ़ते रहना, ऐसा ना करो पढ़ना पढ़ना बंद कर दो है बाबू, प्यार पूर्वक पढ़ना, ठीक है लल्ला, समझ गए? हाँ बिल्कुल रिकॉर्डिंग रहेगी भाई, आज की नहीं, हमेशा क्लास रिकॉर्डिंग रहेगी, डोंट वरी, क्लास रिकॉर्डिंग रहेगी, आराम से देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हम्म हाँ, टिम्बर क्रॉप देखो, टिम्बर क्रॉप नहीं आएगी, टिम्बर क्रॉप कैसे आएंगी? प्लांटेशन में ऐसा नहीं कर सकते ना, अगर तुम कोकोनट की टिम्बर यूज करो तो तुम्हारा टिम्बर क्रॉप है, हम कोकोनट का फल यूज करें तो तुम्हारा प्लांटेशन क्रॉप है। समझो कि क्या यूटिलाइज कर रहे हो, टिम्बर तुम लकड़ी यूज कर रहे हो, लकड़ी थोड़ी रहेगी बाबू, लकड़ी का कंजप्शन कर सकते हो क्या? <laughs> लकड़ी का कंजप्शन करोगे क्या? अरे प्रिंस कुमार का है टेंशन ले रहे बाबूजी, सर नोट्स आपको मिलेंगे, अभी नहीं, दो चार दिन रुको, प्रॉपर नोट्स मिलेंगे जिसको प्रिंट करवाओ। तुम क्या मार्केट में बार बार भागते रहोगे कि तुमको प-, आज चार पेज पढ़ा दिए चार पेज दे दूं? पूरा नोट्स मिलेगा, कम से कम बीस बीस पच्चीस पच्चीस पेज का तो प्राप्त करो, ताकि जाओ आराम से प्रिंट करा के फिर पढ़ो। हैं, अरे दो दो पेज, दो दो पेज तुम प्रिंट कराते घूमोगे, समझ गए मेरी बात को? हाँ जी, तो टेंशन ना लो तुम, हाँ, परेशान नहीं होना, आराम से पढ़ो। चलो पाँच बजे मेरी एक और क्लास है, हाँ ग्यारह वाली होगी, ठीक है। चलो अपना ख्याल रखना, लव यू ऑल। फीडबैक देकर सब लोग जाना, फाइव स्टार देके जाना, और अपना ख्याल रखना। अगर आपको लगता हो कि हाँ भाई साहब ठीक ठाक मात्रा में पढ़ा दिया गया है तो भैया जी फीडबैक देके जाना। ये चलता कैसे है? ओके ओके रुक जाओ पहले यार, ये क्लास बंद करने के लिए बड़ा प्रोसेस अलग अलग करना पड़ता है। हम्म, चलिए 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 चलो फीडबैक देगा हम लोग फाइव स्टार। ओके चलो।